नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका एक बार फिर से आज सिडको की तरब से जो उल्वे की लोटरी है उसको लेके एक अपडेट आया है वो अपडेट के उपर बात करेंगे पर बात करने से पहले रिक्वेश्ट करूँगा जो भी नए वीवर्स आए है चैनल को कीजिए वीडियो की शुरुवात हम थोड़ी देर में करते हैं दोस्तों वीडियो की शुरुवात कर लेते हैं जैसे मैंने आपको कहा था वीडियो की शुरुवात में की उल्वे जो नौड था 2022 की जो लोटरी आई थी दिवाली के वक्ट शिडको ने निकाली थी उसके ए को extend किया है जा तक सिड़कों की बात करें तो उनका कहना यह है कि काफी बंपर response मिल रहा है यह जो उल्वे की लोटरी जो एनौस करी थी सिड़कों ने दिवाली में जी हां उल्वे की पूरे जो नोड है उस उस पूरे लोटरी का एनौसमेंट पूरे नोड के लिए हुआ था सिड़कों की तरब से application form भरने के लिए जी हां एक बार फिर से बता दूँँ जो वक्त दिया गया है वो 6 जनवरी का था पहले उसको extend करके 21 जनवरी को यह जो application date है इसको सिड़कों ने और बढ़ा दिया है 24 जनवरी है वो payment processing की जो last date होगी जो आपको payment भरनी है वो 24 जनवरी से पहले आपको payment भरनी होगी यह जो उलवे की जो lottery है इसको लेके और बाकी जो 4th February जो date दी गई है इसमें जो lottery जो final list है जिन जिनको apply करके जो scrutinity होती है किन-किन के document valid है नहीं है तो यह जो final list है वो आपक चार February को बकाईदस जो सिडको की website है उस पर देखने को मिलेगी और यह lottery कब announce होगी वो भी मैं आपको बता दूँ यह lottery 8 February 2023 को announce की जाएगी सिडको की तरफ से live lucky draw की तरह यह lottery announce की जाएगी जैसे कि मैंने बताया आप जाये उलवे में काफी बहतरीन property है सिडको की जो airport आ रहा मैंने अपने पिछले वीडियो में भी आपको बताया था तो मुझे comment box में बताईएगा मैं जरूर वहां जाके अगर अच्छा response आता है comments में मुझे बकाईदा बार-बार कहा जाता है कि वहां जाके वीडियो और connectivity के लिहास से वीडियो बनाईए तो मैं जरूर वहां जाके आपकी जो भी दिक्कते हैं या फिर किसी भी तरह की confusion है उसको sort out करने की कोशिश करूँगा तब तक अपना ध्यान रखी गया नमस्कार चैमारस्था